चीन अब तेरी खैर नहीं, अमेरिका अब यही बोलना चाहता है चीन को। अब डायरेक्ट बोले या इनडायरेक्ट बोले, हमारे पास पाँच पॉइंट है या पाँच प्रूफ बोल सकते हैं जो कि आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले तो जो 5G हुआवी कंपनी को लेकर जो डिस्प्यूट चला था और जो ट्रेड वार चला था उनके बीच में। दूसरे नंबर पर जो कोविड नाइन्टीन और कोरोना वायरस का जो डिस्प्यूट हुआ और ट्रंप ने ये बोला कि ये एक जो वुहान में पैदा हुआ वायरस नहीं है, ये वायरस चाइना वालों ने बनाया है। और तीसरा जो hongkong के ऊपर जो चाइना ने बिल पास किया था उसकी ऑटोनॉमी को लेकर, उसके ऊपर चाइना और hongkong दोनों के ऊपर ही उसने ट्रेड को बैन कर दिया है। और चौथा जो तिब्बत के ऊपर उन्होंने जो परसों अपनी सीनेट में बिल पास किया है कि तिब्बत जो एक कंट्री है वो एक आज़ाद कंट्री है, मतलब चाइना के कब्जे से छुड़ाना चाहता है। कहीं ना कहीं यही मसला निकल कर आता है इस तिब्बत वाले बिल से। और पाँचवें नंबर पर और सबसे अहम बात है जो उसने अभी उगिर कम्युनिटी है जो चाइना की, उनके ऊपर जो अत्याचार चाइनीज कर रहे हैं उसके ऊपर एक ह्यूमन राइट कमीशन का बिल पास किया है। इसमें यह बताया है कि चाइना कैसे मुसलमान, वहाँ के मुसलमानों को अत्याचार करके उनकी जेलों में बंद कर रहे हैं, जिनको वो डिटेंशन सेंटर बोलता है। और लेटेस्ट अब कैसे रिटेलिएट किया है या कैसे डराने की कोशिश कर रहा है अमेरिका, उसने अपने THAAD missile system है जो कि एयर डिफेंस सिस्टम है वो डिप्लॉय करने शुरू कर दिए हैं। कहाँ कहाँ पर अब जो ये THAAD deploy किए हैं, इसमें विशेषज्ञ यही बताते हैं कि ये THAAD लास्ट पोजीशन पर ही, मतलब जब युद्ध की स्थिति बन जाती है तभी अमेरिका इनको डिप्लॉय करता है। और इराक, सॉरी ईरान के टाइम पर भी इसने ऐसा ही किया था, बट ईरान के टाइम पर उसका वार उल्टा पड़ गया था क्योंकि सऊदी अरबिया और ये काफ़ी मैटर करने लग गए थे। बट अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अमेरिका अपने साथ में कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और देशों को भी लेकर चल रहा है इस चीन को मात देने के लिए। और भारत का केस तो आप लोगों को पता ही है, जैसे कि पेंगोंग लेक, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश वाले एरिया को लेकर जो डिस्प्यूट है। और वियतनाम जो कि साउथ चाइना सी में है और वहाँ पे 9 dash line को चाइना अपना क्लेम करता है, जितने भी island है वो चाइना क्लेम करता है उन पर। और जापान के साथ डिस्प्यूट ये है कि जो senkaku island है उसको अपना बताता है, जबकि जापान उस पर अपना आधिपत्य दिखाता है। तो आप लोगों को क्या लगता है कि अभी चाइना बुरी तरह से फंस चुका है और चाइना को अब क्या करनी चाहिए, हार मान लेनी चाहिए? कमेंट में बताएं।